हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आपका target for IQ में। Bihar apo Bihar civil जज के लिए टेस्ट नंबर नाइन में आप लोगों का स्वागत है और मेरा नाम है सत्येंद्र। जो भी लोग टेस्ट दे रहे हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि किसके कितने सही हैं। और ये मैंने हिंदी में लिखे हैं, लेकिन मैं जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स आएंगे इंग्लिश के वो टर्म्स में आप लोगों को यहाँ पर बताने की कोशिश करूँगा। इसके साथ साथ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लें। इसके साथ बिहार Bihar apo Bihar civil जज के लिए पीरी और मेंस लॉ और जीएस के हमारे ग्रुप चल रहे हैं, साथ में छत्तीसगढ़ का भी स्टार्ट कर दिया है। तो जो भी लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी डिटेल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर seven five double zero double one zero three one four पर आप व्हाट्सअप या कॉल करके क्वेरी ले सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य सेवन सिस्टर्स का सदस्य नहीं है? मतलब जो वो राज्य बताना है जो सेवन सिस्टर का राज्य नहीं है। सेवन सिस्टर में सात राज्य आते हैं जो नॉर्थ ईस्ट के हैं। अब इसमें नॉर्थ ईस्ट में ना तो पश्चिम बंगाल आता है, ना उड़ीसा आता है, ना बिहार आता है। तो इसका सही आंसर होगा त्रिपुरा, ठीक है। और त्रिपुरा जो है वो बांग्लादेश से तीन तीन साइड से घिरा है, मतलब ये भी आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। अब मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा त्रिपुरा के मुख्यमंत्री कौन है और त्रिपुरा की राजधानी। निम्न में से उष्णकटिबंधीय हरित वन कौन सा क्षेत्र है, ठीक है, तो ये आपको बताना है। ट्रॉपिकल एवरग्रीन, तो ये आपको बताना है पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, पश्चिमी हिमालय, मध्य प्रदेश, ठीक है। तो इसमें सही आंसर होगा जो आपका आंसर है वो है पश्चिमी घाट। इसको पश्चिमी सह्याद्री के नाम से भी बोलते हैं, इंग्लिश में भी सह्याद्री बोलते हैं, पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट वो है जो आपका आ, ये मुंबई और गोवा वाला तट है, इस वाले तट को पश्चिमी घाट बोलते हैं। एक बार मैं आपको समझा दूं, मान लीजिएगा ये इंडिया है, ये श्रीलंका है, ठीक है, ये बे ऑफ बंगाल है और ये अरब सागर है, ठीक है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का ये पूरा का पूरा जो घाट है जिसमें कोंकण रेलवे और ये सब आते हैं, तो ये वेस्टर्न घाट बोला जाता है, ठीक है, वेस्टर्न घाट, पश्चिमी घाट यानी पश्चिमी सह्याद्री के नाम से ही बोलते हैं। और इसकी खासियत यह है कि सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी यहाँ पर ही होती है, इसको याद रखेंगे, हिमालय से भी ज़्यादा, ठीक है। और इस, ठीक है, और इसके जो नीचे मान, अभी एक एक मिनट में आपको समझा देता हूँ। जैसे इसका ये वाला पार्ट तो पश्चिमी घाट हो गया, इसके नीचे का जो केरल वाला तट है, केरल वाला, उसको मालाबार बोलते हैं, ठीक है। और जो ये वाला पार्ट है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु का, इसको बोलते हैं कोरोमंडल। और जो उड़ीसा वाला पार्ट है कोस्ट का, उसे बोलते हैं उत्तरी सरकार। ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। ये मैं मैप में भी बताऊंगा आपको जब मैप की वीडियो बनाऊंगा। नेक्स्ट है, गुजरात तट से दूर किस विवादास्पद तटीय पट्टी पर भारत और पाकिस्तान के बीच बातचीत कर रहा है, उसका नाम बताइए, ठीक है। गुजरात तट से दूर है तो इसका आंसर सही आप लोगों को बताना है, वो है सरक्रीक, ठीक है। जो सरक्रीक है उस पर बातचीत चल रही है। और सरक्रीक क्या है इसको याद रखना है, ट्वेंटी डिग्री लाइन भी इसको बोलते हैं, टू ट्वेंटी डिग्री चैनल, तो ये भी आप लोगों को याद रखना। और ये बॉर्डर बनाता है भारत और पाकिस्तान के बीच में, थोड़ा सा इस तरह से है, तो इसको सीधी करने की विवाद इसमें डिस्प्यूट लैंड है, इसको याद चल करना है आपको। नेक्स्ट है भारत के प्रसिद्ध लैगून झील क्या है, ठीक है, तो ये आपको आंसर करना है। लैगून झील क्या होती है मैं आपको बता दूं, ऐसी झील जो समुद्र से मिली हो और उसमें पानी समुद्र का आता हो कभी-कभी, मीन्स जब लहरें आती हों तो उसका पानी उसके अंदर एंटर कर जाता हो, या फिर चक्रवात या पानी के बहाव उसके अंदर आ जाता हो, लेकिन वो छोटे से एक उसका मुख होता है, मतलब छोटे से द्वार से। अब जैसे आ, ये उड़ी मान लीजिएगा भारत का नक्शा है और यहाँ पे उड़ीसा में चिल्का झील है, ठीक है। अब चिल्का झील क्या है कि वो आ, बनी है आपकी, ये आपकी है बंग, बे ऑफ बंगाल में। अब इसको लैगून झील बोला जाता है। लैगून झील में हमेशा पानी इकट्ठा रहता है और समुद्र का पानी आता रहता है, बस इस तरह याद रखेंगे, हमेशा समुद्र के किनारे पर ही झील होती है। इसके बाद है इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, सांबर लक्ष लवण झील कहाँ स्थित है, ठीक है। अब तो आपको पता है कि सांबर कहाँ पर, ये बिल्कुल फेमस क्वेश्चन है, ट्वेंटी फाइव का जो इसका फाइव का आंसर है वो है डी, राजस्थान में, ठीक है, इसको याद आपको रखना है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा पर्वत श्रेणी आ, कौन सी है जो भारत में सबसे पुरानी है? ये क्वेश्चन मैं दे चुका हूँ ऑलरेडी, तो वो है अरावली, ठीक है। और गुरु शिखर इसकी जो है सबसे ऊंची चोटी है, ये आप लोगों को याद रखना है, माउंट आबू पर, ठीक है। और सह्याद्री मैं आपको बता चुका हूँ, सह्याद्री रेंज जो पश्चिमी सह्याद्री है वो कहाँ से कहाँ तक है, विंध्याचल मध्य प्रदेश में है और हिमालय जो है आपकी जम्मू कश्मीर से अरुणाचल प्रदेश तक है, ठीक है। निम्न में से सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है, ठीक है। अब इसमें आपको बताना है कामेत है, कुनलुन, नंगा पर्वत है, नंदा देवी है, तो इनमें से आपको बताना है सबसे ऊंचा है इसमें नंगा पर्वत, ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है। अच्छा, नंदा देवी कहाँ पर है ये आप मुझे बताइएगा, किस राज्य में स्थित है। कौन सा पर्वत श्रेणी भारत में स्थित है, ठीक है। अब अराकान योमा ये भी नहीं है, सुलेमान ये भी नहीं है, साल्ट रेंज ये भी नहीं है, पीर पंजाल हाँ ये है, पीर पंजाल जम्मू कश्मीर में, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। सुलेमान जो है पाकिस्तान में है, अराकान योमा जो है वो है आपकी म्यांमार में, ठीक है। इसके बाद है लोकट, अराकान योमा में हिमालय को ही बोलते हैं वहाँ पर म्यांमार में। लोकटक झील किस राज्य में? तो लोकटक झील नॉर्थ ईस्ट की सबसे बड़ी झील है और बहुत काफ़ी फेमस है, और ये आपकी है ऑप्शन नंबर बी यानी कि मणिपुर में, ठीक है। इसको याद रखना है आपको, कहाँ पर है? मणिपुर। मणिपुर के मुख्यमंत्री और गवर्नर का नाम और कैपिटल मुझे बताइएगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में, आपके बहुत इंपॉर्टेंट है। इस, इसके बाद है नागा खासी और गारा पहाड़ियाँ कहाँ मिलती हैं? तो ये तो आप लोगों को पता ही है, ये कहाँ पर है? ये है मेघालय राज्य में, ठीक है। अब, अब बात कर लेते हैं इसके आंसर की, तो इसका आंसर है ये है पूर्वांचल पर्वतमाला में, जो नॉर्थ ईस्ट पर्वतमाला है उसके अंतर्गत ये पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है लोकटक क्या है? तो लोकटक मैं बता चुका हूँ, एक लेक है यानी एक झील है, ये आप लोगों को पता है, जो किस राज्य में है? मणिपुर में। बांदीपुर नेशनल पार्क कहाँ है? तो बांदीपुर नेशनल पार्क आप लोगों को पता ही है कहाँ पर है। ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा? थर्टी टू का वो होगा डी में, ठीक है। बेंगलुरु इसकी राजधानी, इसका भी मुख्यमंत्री का नाम आप मुझे बताइएगा फटाफट से। और नेक्स्ट है बलतोड़ा हिमनद कहाँ स्थित है? तो थर्टी थ्री का आपको आंसर करना है, वो है ऑप्शन ए काराकोरम पर्वतमाला। वेरी मोस्ट है, वेरी मोस्ट है। एक चीज़ मैं आपको समझा दूं कि जम्मू कश्मीर जो है, मान लीजिएगा ये इस तरह से जम्मू कश्मीर की सेफ है, तो काराकोरम सबसे ऊपर है और फिर है हिमालय। तो याद रखना काराकोरम रेंजेस लद्दाख जो पड़ती हैं, लद्दाख वगैरह, वो काराकोरम में ही है, इसको आपको याद रखना है। किस फसल की खेती के लिए जल क्रांति, जल क्रांति किया जाता है? तो ये आपको, आपको लिखना है थर्टी फोर, थर्टी फोर का जो सही आंसर है वो है चावल, ठीक है। यानी चावल के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? वो है जल, पानी। पर्वतीय स्लैपों, हिल स्लैप पर मृदा अपरदन यानी सोइल इरोजन जो होता है वो किस प्रकार से नियंत्रित किया जा सकता है? तो थर्टी फाइव का जो आपका आंसर है वो होगा समुच्चय रेखीय जुताई। मतलब इसका मतलब है कि ऐसी जुताई जो स्लेपों में हो, मीन्स आप पहाड़ साइड पर जाएंगे, हिल साइड में, तो वहाँ पर खेती क्या होती है, छोटे छोटे टुकड़ों में वो पैड़ियादार बना होती हैं, पैड़िया नुमेदार, और वो समय उच्च मतलब एक इक्वल हाइट पर बनी होती हैं, कुछ पर्टिकुलर प्लेसेस प्लेसेस पर छोटे छोटे करके वो बनाई दी जाती है। तो इस तरह से जुताई करनी होती है। वो भारत के उत्तरी मैदान की मृदा सामान्यतः किसके द्वारा बनाई जा बनाई गई है? ठीक है, जो भारत का उत्तर मैदान है उसकी जो सोइल है वो किस प्रकार बनी है ये आप लोगों को पता है। थर्टी सिक्स का आंसर आपको करना है, तो थर्टी सिक्स का है वो है तलो उच्चन। मतलब इसका मतलब है कि जो उत्तर का मैदान है वो नदियों द्वारा लाया लाई गई मिट्टी जल के द्वारा जो तल का निर्माण करती है, यानी भूपटल का निर्माण करती है, सरफेस का निर्माण करती है, उसके द्वारा। भारत की जलवायु पर निम्नलिखित में से किसका प्रभाव नहीं पड़ता? ठीक है, तो आपको करना है थर्टी सेवन का आंसर, तो हो जाएगा बी, महासागरीय धारा होगा। जैसे जो महाधारीय धाराएं होती हैं, करंट होती हैं, सी करंट होती हैं, तो उनका भारत पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। भारत की जल जलवायु जो है वो टोटली मानसूनी है, ये आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है कोई गुडेम थर्मल पावर प्रोजेक्ट कहाँ है? तो ये आप लोगों को बताना है। थर्टी एट का सही आंसर होगा वो होगा आंध्र प्रदेश, ठीक है। नेक्स्ट है प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? प्रायद्वीपीय भारत, आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे प्लीज़ एक्सप्लेन करें कि प्रायद्वीप क्या होते हैं, ठीक है। और प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी जो है वो है आपकी थर्टी नाइन का जो सही आंसर है वो है बी, गोदावरी, ठीक है, इसको याद रखना है आपको। नेक्स्ट है निम्न में से किस नदी को बृहद गंगा कहा जाता है? तो फोर्टी का सही आंसर है बी, गोदावरी को ही बृहद गंगा कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारतीय क्षेत्र में नहीं है? ठीक है, महानदी हाँ है, रावी है, चिनाब है, ब्रह्मपुत्र नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। मानसरोवर झील तिब्बत से निकलती है और इसके साथ साथ एक नदी और निकलती है सिंधु नदी, जो जम्मू कश्मीर को चली जाती है, ये हिमाचल सॉरी अरुणाचल प्रदेश में जाती है। नेक्स्ट है, तिब्बत में सांगपो कहलाने वाली नदी कौन सी है? तो एक ही जो तिब्बत से आई है वो है आपकी ऑप्शन नंबर बी 42 का बी ब्रह्मपुत्र नदी। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारतीय राज्य क्षेत्र में नहीं है? ठीक है, तो अब इसको बताना है आपको, गोदावरी, झेलम, रावी, घाघरा। तो 43 का जो सही आंसर है वो हो जाएगा डी घाघरा। इसका यूपी में निकलती है, लेकिन इसका जो उद्गम स्थल है वो है आपका नेपाल। नेक्स्ट है, साइलेंट वैली किस राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन नंबर इसका 44 का तो आप सबको पता ही होगा, ऑप्शन नंबर बी केरल। निम्न में से वह नदी कौन सी है जो एक भ्रंश घाटी रिफ्ट वैली से होकर बहती है? ठीक है, तो रिफ्ट वैली से होकर आपको इसमें एक ही नदी लग रही होगी। 45 का जो सही आंसर होगा वो होगा बी नर्मदा। ठीक है, अब नर्मदा और ताप्ती के बारे में कुछ मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। तो नर्मदा और ताप्ती दोनों एस्चुरी बनाती हैं, अरब सागर में गिरती हैं और पूरब से दक्षिण यानी ईस्ट टू वेस्ट ये फ्लो करती है, ये आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, तो I hope ये क्वेश्चंस आपको बहुत मज़ेदार लगे होंगे और प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। आप लोग अगर मोटिवेट करेंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा। Thank you so much all of you. और जितने भी मेरे paid group के मेंबर हैं प्लीज़ ज़रूर कमेंट करके मुझे बताएं या रिप्लाई करके बताएं। Thank you.